साथियों, हमारे जो संस्कार है, हम राजनीतिक छुआछूत में विश्वास नहीं करते हैं। इसलिए हम सरदार पटेल को समर्पित स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाकर गर्व महसूस करते हैं। इसलिए हम बाबा साहब आंबेडकर के लिए पंच तीर्थ का निर्माण कर गर्व करते हैं। हम खुले दिल से भाजपा के घोर विरोधी रहे व्यक्तियों का भी सम्मान करते हैं, उन्हें सम्मान देते हैं। भारत रत्न से लेकर पद्म पुरस्कार इसका उदाहरण है। पद्म पुरस्कारों में हमने जो बदलाव किए हैं वो तो अपने आप में पूरी एक गाथा है। वो तस्वीर कौन भूल सकता है और उस तस्वीर को देख करके कौन भावुक नहीं हो सकता था। जब पैर में जूते नहीं होते हैं और कोई वृद्ध मां राष्ट्रपति के हाथों सम्मान प्राप्त करती है, ऐसा हम कैसे कर पाते हैं? अननोन लोगों को, जिनके कार्य को पहचानना और इतने बड़े सम्मान से उनको जोड़ना, क्योंकि हम जड़ों से जुड़े रहते हैं, क्योंकि हम जमीन से जुड़े रहते हैं। पद्म पुरस्कार सरकार का निर्णय तो है ही, लेकिन इस निर्णय के पीछे भाजपा की कार्यशैली और भाजपा के संस्कार है। साथियों, ये भाजपा ही है जहां कार्यकर्ता अपना तन मन धन देकर पार्टी की सेवा करते हैं। सैकड़ों कार्यकर्ता पार्टी के लिए अपना बलिदान दे चुके हैं। सैकड़ों कार्यकर्ताओं को मौत के घाट उतार दिया गया है। केरल और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में हमारे कार्यकर्ताओं को धमकियां दी जाती हैं, उन पर हमले होते हैं, उनके परिवार पर हमले होते हैं, लेकिन देश के लिए जीना मरना, एक विचारधारा को लेकर के अड़े रहना, डटे रहना, यही तो Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ता की विशेषता है। वहीं दूसरी तरफ वंशवाद और परिवारवाद का हश्र भी 21वीं सदी का भारत देख रहा है। स्थानीय आकांक्षाओं के सहारे जो स्थानीय पार्टियां खड़ी हुई, बाद में वो भी एक परिवार की, एक दो लोगों की पार्टियां बनकर रह गई। नतीजा आज सामने है। ऐसी पार्टियों ने जो नकली सेकुलरिज्म का नकाब पहन रखा था, वो भी उतरना शुरू हो गया है। सेकुलरिज्म का हमारे यहां मतलब बना दिया गया है कि कुछ ही लोगों के लिए योजनाएं, कुछ ही लोगों के लिए फेवर, वोट बैंक के हिसाब से नीतियां। जो सबके लिए योजना बनाता है, सबके अधिकार की बात करता हो, सबके लिए काम करता हो, उसे ये लोग कम्युनल कहते कहते थकते नहीं है। लेकिन सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र ने आज इन परिभाषाओं को बदलना शुरू कर दिया है।